Hello everyone, welcome to my channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो कुछ ऐसे टिप्स लेकर आई हूँ आज जो आप सबको बहुत पसंद आने वाली है और हेल्पफुल टिप्स है। तो चलिए देख लेते हैं। आज का पहला टिप्स है, उसके लिए हमें चाहिए मेटल की चूड़ियाँ। जितनी भी चूड़ियाँ हैं वो ले लीजिए और इसे हमें कट करना है सीजर से, बीच से हमें कट करना है। अगर मेटल की चूड़ियाँ नहीं है तो लाह की लहठी है टूटा हुआ या फिर पुराना सा, तो वो भी ले सकते हैं। उसको भी जब आप तोड़ेंगे तो उसमें से मेटल निकलती है। तो मेरे पास दो ही था, मैं दो ले ली हूँ। आपके पास जितना भी है वो ले लीजिए और सीजर से इस तरीके से बीच से कट कर लेना है। अब इसे हमें एंगल बनाने हैं, तो एस के आकार का एंगल हम इस तरीके से बना लेंगे। तो जितना भी आपने मेटल की चूड़ियाँ को कट किया है उतना एंगल बना लीजिए। और अब लेना है बॉटल, तो कोई भी आप बॉटल ले सकते हैं, एक लीटर दो लीटर की जो बॉटल है वो ले लीजिए और इसे हमें बीच से कट करना है। चाकू को थोड़ा सा गर्म करेंगे तो आसानी से कट हो जाएगी। बॉटल को कट करने के बाद इसके साइड साइड से छोटे छोटे होल करने हैं। कोई भी नुकीली चीज़ को गर्म करके आप होल कर सकते हैं और बॉटल के ढक्कन में भी एक होल कर लेना है, जिससे कि हम इसमें धागा बांध सकें। अब ले लेंगे छोटा सा एक धागा, लेकिन मजबूत धागा लेनी है और इस तरह से धागा के दोनों सिरे को ज्वाइंट करके और इसमें हम धागा को डालेंगे। बाहर की तरफ से हम डालेंगे और फिर अंदर एक गांठ लगा लेंगे। मजबूत गांठ लगाइएगा जिससे कि कोई भी चीज़ इसमें हम हैंग करेंगे तो ये धागा निकलेगी नहीं या फिर टूटेगी नहीं। तो मजबूत धागा लेनी है और गांठ भी एक या दो बार आप लगा दीजिए, मोटा गांठ लगाइएगा जिससे कि ये होल से निकलेगी नहीं धागा। अब इस ढक्कन को बॉटल में लगा देना है और लगाने के बाद जितना भी एंगल बनाए हैं उस एंगल को जो बॉटल में छोटे-छोटे होल किए हैं उसमें लगा देना है। तो मैं सिर्फ चार ही एंगल बनाई हूँ तो चार लगा रही हूँ। आप जितना होल किए हैं उतना एंगल लगा के और किचन के छोटे-छोटे टूल्स को इसमें टांग सकते हैं, जिससे कि जब भी आप किचन में काम करते हैं तो छोटे टूल्स को आपको ढूंढना नहीं पड़ेगा, या फिर कैरी बैग या कोई थैला है इसमें आप टांग के रख सकते हैं। छोटा सा ऑर्गेनाइजर है, लेकिन इसे कहीं पर भी टांगेंगे तो आपका जो सामान है एक जगह सुरक्षित रहेगी और जब भी ज़रूरत पड़ेगी आसानी से आपको मिल जाएगी। अगला टिप्स है, डियो या परफ्यूम जब लगाते हैं तो उसकी जो फ्रेगनेंस है बहुत जल्दी ख़त्म हो जाती है और अगर लंबे टाइम के लिए हमें इसकी फ्रेगनेंस चाहिए तो इसके लिए आप छोटा सा उपाय कीजिएगा। जैसे कई बार होता है हमें पूरे दिन के लिए एक खुशबू चाहिए, पूरा दिन हमें बाहर रहना है, तो आप उसके लिए डियो या परफ्यूम जो भी आप लगाते हैं उसे फ्रीजर में रख दीजिए पाँच मिनट के लिए। ज़्यादा देर के लिए नहीं रखना है, बस पाँच से सात मिनट के लिए रख दीजिए। उसके बाद जब इस परफ्यूम को आप लगाएंगे तो आप देखेंगे बहुत ही अच्छी फ्रेगनेंस रहती है इसकी और लॉन्ग टाइम तक रहती है। तो ये बहुत ही बढ़िया तरीका है और आजमाया हुआ है, आप एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। इसकी खुशबू लंबे टाइम तक बरकरार रहती है। इस तरह के जो प्लास्टिक के बैग होते हैं ये काफ़ी मजबूत होते हैं। जूट के बैग या फिर प्लास्टिक के जो भी बैग हैं ये काफ़ी मजबूत होते हैं। कई बार तो चावल का जब पैकेट लेकर आते हैं तो इसी तरह के पैकेट में वो आती हैं। और इसे हम फेंकते नहीं हैं क्योंकि ये काफ़ी मजबूत होती है। तो साग भाजी लाने में या कोई भी सामान लाने में ये हेल्पफुल रहती है। तो इसे आप सही तरीके से ऑर्गेनाइज करके रखते हैं तो इसके दो फ़ायदे हैं। एक तो देखने में भी अच्छा लगता है, बिखरा हुआ नहीं रहता है। दूसरा, जब भी आपको ज़रूरत पड़ेगी आसानी से मिल जाएगी। कई बार होता है ऐसे ही हम रख देते हैं तो वो इधर उधर हो जाती है। फिर जब हम मार्केट जाते हैं साग भाजी लाने के लिए या किसी भी सामान के लिए हमें थैला चाहिए इस तरह की, वो नहीं मिलती है। तो आप इस तरीके से फोल्ड करके कहीं पर भी कील में टांग सकते हैं, जिससे कि ये एक जगह सुरक्षित भी रहेगी, देखने में भी बहुत प्यारा लगता है, ऑर्गेनाइज है इस वजह से, और ये टंगा रहेगा तो बुरा तो नहीं लगेगा देखने में, साथ में जब ज़रूरत पड़ेगी आसानी से मिल जाएगी। या फिर आप क्या करें, एक हैंडल को इसमें इस तरीके से लगा दें, जिससे कि इसकी जो पैकिंग हमने किया है, फोल्ड किया है, ये खुलेगी नहीं और एक जो हैंडल है उसे हम कील में टांग देंगे। तो इस तरीके से भी टांग सकते हैं। या फिर आपके पास अगर कोई छोटा सा कार्टून बॉक्स है तो उसमें भी आप जितने भी आपके पास इस तरह की कैरी बैग है उसे आप रख सकते हैं ऑर्गेनाइज करके। देखने में प्यारा लगेगा, समय पर आपको मिल भी जाएगी। अगला टिप्स है, बरसात के मौसम में बहुत ज़्यादा मच्छर हो जाते हैं और जिस वजह से कई बार मच्छर या कोई कीड़ा काट लेती है तो हाथ में रेडनेस हो जाते हैं, इचिंग भी होती है, जलन भी होती है। तो इस जलन को दूर करने के लिए और रेडनेस को कम करने के लिए आप एक छोटा सा उपाय कर सकते हैं। थोड़ा सा लेना है वाइट कोलगेट पेस्ट और अब उसमें मिक्स करना है वैसलीन। तो जितना आपने पेस्ट लिया है उतना ही वैसलीन लेना है और दोनों को मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद जहाँ पर भी रेडनेस है, जलन हो रही है, ईचिंग हो रही है, वहाँ पे टैप टैप करके लगा लेने हैं। अगर आपको पूरे हाथ में ही हो रही है या पैर में हो रही है तो आप पूरे में ही लगा सकते हैं। कोलगेट से जो जलन होती है उसमें तुरंत ठंडक मिलती है। कई बार हाथ जल जाते हैं तो कोलगेट लगाते हैं या फिर कच्चे आलू को पीस के लगा लेते हैं तो उससे ठंडक महसूस होती है। तो जो जलन है वो तुरंत कम हो जाएगी और वैसलीन लगाने से जो इचिंग होती है वो इचिंग बहुत जल्दी आराम हो जाती है। अगर बहुत ज़्यादा स्वेलिंग हो गई है कीड़ा के काटने से या फिर किसी तरह की रेडनेस है जो कम नहीं हो रही है तो आप डॉक्टर से कंसल्ट कर सकते हैं। लेकिन जैसे मच्छर काट लेते हैं या कोई कीड़ा काट लिया और थोड़ी सी रेडनेस है, जलन हो रही है, तो ये टिप्स ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। अगर हाथ में हो रही है तो पूरे हाथ में भी लगा सकते हैं। अगले टिप्स के लिए हमें चाहिए कोकोनट ऑयल और एक छोटा सा कॉटन बॉल और उस पर थोड़ा सा ऑयल रख देना है, बहुत ज़्यादा भी ऑयल नहीं रखना है। और इस कॉटन से अब हम क्लीन करेंगे अपने घर के स्विच बोर्ड को। स्विच बोर्ड भी गंदा होता है तो देखने में अच्छा नहीं लगता है। कई बार घर में छोटे बच्चे हैं तो वो पेन से, पेंसिल से घिस देते हैं इस पर, तो देखने में अच्छा नहीं लगता है। तो इसे इस तरीके से जब क्लीन करेंगे आसानी से क्लीन भी हो जाती है और किसी तरह का खतरा भी नहीं रहता है करंट लगने का। जब हम गीले कपड़े से साफ़ करते हैं तो डर रहता है कि कहीं करंट ना लग जाए।
पर जब इस तरीके से साफ़ करेंगे तो किसी तरह की खतरा होने का चांस नहीं रहता है। फिर भी आप सेफ्टी के लिए एमसीबी डाउन कर दें, जिससे कि कोई चांस नहीं रहे और इस तरीके से क्लीन कर लीजिए। इस तरह से जब आप क्लीन करते हैं बहुत ही बढ़िया से साफ़ हो जाती है। फिर सूखे कपड़े से इसे पोंछ दीजिए। आप देखेंगे घर का जो भी स्विच बोर्ड है वो चमक जाती है, बहुत अच्छे से साफ़ हो जाती है। तो ये बहुत ही बढ़िया तरीका है। इस तरीके से घर के जितने भी स्विच बोर्ड हैं, जो गंदा है, धूल डस्ट लग गई है या किसी भी तरह का दाग है, तो उसे आप क्लीन कर सकते हैं। अगले टिप्स के लिए हमें चाहिए पुराना सॉक्स। तो कोई भी पुराना सॉक्स ले लीजिए, लेकिन साफ़ सुथरा होना चाहिए, इस बात का ध्यान रखिएगा। और अब लेना है हमें चावल। जो चावल आप खाते हैं वो चार से पाँच चम्मच चावल ले लीजिए, बहुत ज़्यादा भी चावल नहीं चाहिए। और एक पोटली हमें तैयार करनी है। चावल की एक पोटली तैयार कर लीजिए, गांठ लगा लीजिए या फिर रबर बैंड लगा लीजिए। और अब इसे हमें गर्म करना है। तो जैसे रोटी बनाते हैं काफ़ी देर के लिए तवा गर्म रहती है, तो उसके ऊपर भी रख के इसे आप गर्म कर सकते हैं, या फिर दो मिनट के लिए तवा को गर्म होने के लिए गैस पे रख दीजिए और इसे हमें गर्म करना है। चावल की पोटली जब गर्म हो जाएगी तो हम इसकी अब सिकाई करेंगे। जैसे जॉइंट में कई बार पेन होती है, घर में बड़े बुज़ुर्ग हैं तो उन्हें अक्सर ही घुटने में या फिर पैर की एड़ियों में, केहुनी में, कलाई में दर्द होती है। अंदरूनी जो चोट है, जो जॉइंट पेन है, उससे आपको बहुत ज़्यादा राहत मिलने वाली है जब इस तरह की पोटली बना के और सिकाई करते हैं। तो कई बार बच्चे ही खेल खेल में गिर जाते हैं तो उन्हें चोट लगती है, दर्द होती है, तो इससे आप सिकाई कर सकते हैं। जो खुला घाव है उस पर सिकाई नहीं कीजिएगा, लेकिन जो अंदरूनी चोट है उसकी आप सिकाई जब इस तरह की पोटली बना के करेंगे तो बहुत राहत मिलती है। कई बार हम लेडीज़ ही बहुत ज़्यादा किचन में काम हो जाती है, घंटों भर खड़े होके काम करते हैं तो एरियो में दर्द होती है, तो आप इस तरीके से जब सिकाई करेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा राहत मिलने वाली है। बहुत ही बढ़िया टिप्स है, ट्राई ज़रूर कीजिएगा। तो कैसी लगी आपको आज की सारी टिप्स कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिएगा। Bye bye, take care.